होम मेड डिजाइन वाला chocolate सबको पसंद रहता है। कोई भी त्योहार हो, घर में सेलिब्रेट करने के लिए भी अच्छा रहता है, बनाने के लिए भी अच्छा रहता है और किसी को गिफ्ट देने के लिए भी अच्छा रहता है। तो आज की रेसिपी में हम होम मेड designer chocolate बना के तैयार करेंगे। चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। जो भी डिजाइन हो या सादा वाला chocolate हम बनाते हैं तो पहले हम chocolate की कंपाउंड को मेल्ट करके तैयार करना पड़ता है। तो पहले हम dark chocolate कंपाउंड को मेल्ट करके तैयार करेंगे। एक पैन में मैंने दो ग्लास पानी ले लिया है, उसके ऊपर एक स्टैंड को रखा है। अभी हम गैस को ऑन करेंगे और एक ग्लास बाउल ले लेंगे, स्टैंड के ऊपर रखेंगे। डबल बॉयलर सिस्टम में हम chocolate को मेल्ट करेंगे। इस रेसिपी के लिए जो जो सामान मैं यूज़ करने वाले हूँ, Food Colour से लेकर chocolate कंपाउंड्स तक सब कुछ मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, आप उसको सर्च करके अमेजन से खरीद सकते हो। पानी जब एक बार गर्म हो जाए, फ्लेम को स्लो करके बस बाउल को ऐसे ही रहने देना है और बीच-बीच में थोड़ा-थोड़ा चलाते रहना है। 20 से 25 मिनट के अंदर ये chocolate मेल्ट हो जाएगा। अगर chocolate ठीक से मेल्ट नहीं होता तो कोई भी शेप प्रॉपरली नहीं आएगा chocolate बनाने के लिए। तो ये एक ज़रूरी स्टेप है, पहले chocolate को अच्छी तरह से मेल्ट होने देना है। chocolate को हम दो तरीके से मेल्ट कर सकते हैं, एक है इस तरीके से जो अभी मैं कर रही हूँ और दूसरा तरीका है कि माइक्रोवेव में भी उसको मेल्ट कर सकते हैं। लेकिन माइक्रोवेव में जल्दी से बन के chocolate तैयार हो जाता है, बस 40 से 50 सेकंड के अंदर। लेकिन हर 20 या 15 सेकंड में एक एक बार माइक्रो ओवन से निकाल के हमको chocolate को अच्छे से मिला के फिर से रखना है। आप देख सकते हैं अभी 20 मिनट हो चुका है, chocolate भी अभी मेल्ट होके तैयार हो चुका है। chocolate की बेस बनाने के लिए इसको यूज़ करेंगे। आप चाहे तो इसकी जगह सिलिकॉन मोल्ड भी यूज़ कर सकते हो। पहले हम chocolate इसमें डालेंगे, पतला लेयर में बेस को बना के तैयार करेंगे। बहुत ज़्यादा chocolate नहीं लेना है, थोड़ा-थोड़ा करके chocolate लेके उसको अच्छे से मोल्ड के अंदर फैलाना है। ऐसे फैलाना है जैसे कि चारों तरफ समान मात्रा में chocolate फैल जाए। थोड़ा सा टैप करेंगे और फ्रीज के अंदर इसको 10 मिनट के लिए रखेंगे। ये कुछ व्हाइट chocolate के पीसेस है, इसको हम माइक्रो ओवन में मेल्ट करेंगे। माइक्रो ओवन में मेल्ट करने के लिए 20 सेकेंड पहले हम इसको गर्म करेंगे, फिर इसको मिला के और दूसरे बार फिर से एक बार गर्म करेंगे। 20 सेकेंड बाद मैंने माइक्रोवेव से इसको निकाल के लाई हूँ। आप देख सकते हैं थोड़ा-थोड़ा ये मेल्ट होने लगा है, लेकिन ऊपर का जो भाग है अभी भी वैसे ही है। तो फिर से एक बार हम इसको मेल्ट करके ले आएंगे और 20 सेकेंड तक। और एक 20 सेकेंड मैंने गर्म कर लिया है इसको। थोड़ा सा मिला देंगे। अगर लगा कि अभी भी chocolate अच्छी तरह से मेल्ट नहीं हुआ है और 10 सेकेंड इसको हम गर्म कर सकते हैं। थोड़ा सा चेक कर लेंगे, अच्छे से पहले मिला के हम चेक करेंगे।
और इसको गर्म करने की ज़रूरत नहीं है, chocolate अच्छे से लिक्विड बन चुका है। अभी हम इसको chocolate बनाने के लिए यूज़ करेंगे। ये वाला मोल ले लेंगे, दो मोल्ड है प्लास्टिक का, इसके जगह आप सिलिकॉन की मोल्ड भी यूज़ कर सकते हो। दोनों में से chocolate भरना है, लेकिन एक बात की ध्यान रखें, इसको हम डिज़ाइन के लिए यूज़ करेंगे तो chocolate की मोल्ड को पूरी तरह से भरना नहीं है। पतला लेयर में हमको chocolate बना के तैयार करना है, इसलिए आधे तक ही मोल्ड का हम लिक्विड chocolate से भरेंगे। दोनों मोल्ड को हम आधा आधा करके लिक्विड chocolate से पहले भर देंगे। अभी हम इसको फ्रिज में 10 से 15 मिनट रखेंगे। 15 मिनट बाद मैं व्हाइट chocolate को फ्रिज से निकाल के लाई हूँ। अभी हम मोल्ड से chocolate को निकाल देंगे। मोल्ड को जब हम उल्टा करेंगे और थोड़ा सा टैप करेंगे, chocolate आसानी से निकल के आ जाएगा। एक प्लेट में हम chocolates को लेके रखेंगे। सेम तरीके से फ्लावर वाला chocolate को भी निकाल के तैयार करेंगे। डिजाइन के लिए अभी हमारा व्हाइट chocolate तैयार है। अभी हम बेस वाला chocolate जो बना के फ्रिज में रखे थे उसको भी मोल्ड से निकाल देंगे। ये वाला chocolate बेस को कट करके मैं chocolate डिजाइन करने वाले हूँ, तो इसको मैंने थोड़ा बड़ा साइज में बना के तैयार किया है। ये चाकू को मैंने गर्म करके लिया है, आप देख सकते हैं इसमें से धुआं भी निकल रहा है। तो थोड़ा-थोड़ा करके हम chocolate के अंदर जब इसको डालेंगे, chocolate मेल्ट होके कट हो जाएगा। बस इस तरीके से डालते जाना है और chocolate मेल्ट हो जाएगा। chocolate को हम चार भाग में कट करके तैयार करेंगे। पहले हम इस तरीके से chocolate का दो टुकड़ा करेंगे, फिर अब इसको चार भाग करके तैयार करेंगे। आप चाहे तो ये जो कट करने का तरीका ना करके भी छोटा वाला मोल यूज़ करके भी सेम डिजाइन में chocolate बना सकते हो। इस साइड में भी अभी हम कट करेंगे। chocolate को मैंने चार टुकड़ा कर लिया है। अभी हम इसके ऊपर डिजाइन बनाएंगे। मेरे पास कुछ स्प्रिंकल्स पड़ा है, इसमें से हम यूज करेंगे जहाँ भी ज़रूरत होगा। उसके साथ ले लेंगे liquid food colour. Liquid food colour का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और ये है गोल्डन पाउडर Food Colour. पहले हम लिक्विड व्हाइट chocolate को ब्रश में ले लेंगे और एक साइड में जैसे हम पेंटिंग करते हैं, फैब्रिक वगैरह करते हैं, उसी प्रोसेस में उसके ऊपर हम डालेंगे। फिर गीला जब होगा chocolate उसके ऊपर हम डालेंगे Food Color. ये स्टेप को जल्दी से करना है, नहीं तो chocolate अगर सूख गया उसके ऊपर अच्छे से मिक्स नहीं होगा Food Color.
शेडिंग लाने के लिए फटाफट जब गीला chocolate हो, उसके ऊपर Liquid Food Colour और गोल्डन कलर लगा के इस तरीके से उसको हम ब्रश में स्प्रेड करेंगे। अभी हम स्पून में थोड़ा सा व्हाइट chocolate लेके करेंगे। अगर हम स्पून में लेते हैं तो ज़्यादा व्हाइट chocolate जाता है और इसको ब्रश में हम इस तरीके से स्प्रेड कर सकते हैं। इसमें हम ग्रीन Liquid Food Colour डालेंगे। चारों पीसेस को चारों कलर में हम बना के तैयार करेंगे। ब्रश में फैला देंगे और सबसे ऊपर ऐड करेंगे थोड़ा सा गोल्डन Food Colour. और दोनों पीसेस को भी हम सेम प्रोसेस में बना के तैयार करेंगे, बस कलर थोड़ा थोड़ा अलग ले लेंगे। इसको बनाना बहुत ही आसान है, लेकिन एक बात की ध्यान रखें, chocolate को सूखने नहीं देना है, नहीं तो शेडिंग ठीक से नहीं आएगा। इसमें मैंने ऑरेंज Food Colour ऐड किया है। लास्ट वाला को हम रेड कलर में बना के तैयार करेंगे। अभी हम जो पतला लेयर में chocolates बनाए थे व्हाइट chocolate, उसको हम चिपकाएँगे। तो थोड़ा सा बैक साइड में हम ले लेंगे लिक्विड व्हाइट chocolate और जो बेस chocolate उसकी साइड में हम चिपकाते जाएँगे एक साइड में। अभी हम फ्लावर वाला भी रखेंगे उसके ऊपर तो फ्लावर वाला chocolate के पीछे भी हम सेम प्रोसेस में लिक्विड chocolate थोड़ा सा डाल के बेस chocolate के ऊपर चिपका देंगे। चारों जो chocolate हम बना रहे हैं, उसको सेम प्रोसेस में हम बना के तैयार करेंगे। अभी हम फ्रिज में इसको पाँच मिनट के लिए रख देंगे। फ्रिज में पाँच मिनट रखने के बाद chocolate अच्छे से सेट हो चुका है। अभी हम व्हाइट chocolate के ऊपर हल्के से गोल्डन Food Colour से ब्रश करेंगे ताकि उसमें से थोड़ा सा ग्लो आ जाए। फ्लावर और जो हार्ट हमने बनाए सबके ऊपर हल्के हल्के से बस ब्रश करना है। फ्लावर के बीच में गोल्डन chocolate बॉल को चिपकाएँगे। थोड़ा सा chocolate में डिप करेंगे और जो फ्लावर है उसके बीच में रखेंगे। एक वुडन स्टिक में थोड़ा थोड़ा लिक्विड व्हाइट chocolate लेके हमको जिधर डिजाइन करना है उधर लगाएँगे ताकि उसके ऊपर हम स्प्रिंकल्स को चिपका सके।
छोटा वाला हार्ट से पिंक कलर वाला हम चिपकाएँगे। आप अपने पसंद के हिसाब से किधर भी कोई भी स्प्रिंकल्स चिपका सकते हो, क्योंकि बेस को तो हम ऑलरेडी तैयार कर चुके हैं शेडिंग देके, और अच्छा भी दिख रहा है chocolates. ये जो chocolate हम बना रहे हैं, कोई भी छोटा या बड़ा त्योहार हो, हम इसको गिफ्ट दे सकते हैं, गेस्ट को सर्व कर सकते हैं। और जो भी चीज़ हम अपनी पसंद से अपने हाथ में बनाते हैं उसका मज़ा ही कुछ अलग रहता है। अभी हमारा डिजाइनर वाला chocolate बनके तैयार है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा दिख रहा है और बहुत ही ज़्यादा सुंदर है। तो ये रेसिपी आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करें, अपने मनचाही डिजाइन में chocolate को सजाएं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स एक बार ज़रूर देखें ताकि आपको सारे जो इंग्रेडिएंट्स उसका लिंक मिल जाएगा। इस तरह की बहुत सारे recipes के लिए मेरे channel को सब्सक्राइब जरूर करें और राइट साइड में जो बेल का आइकन है उसको क्लिक करें ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास पहले पहुंच सके।